जय हिंद दोस्तों, welcome to Priyanka Yadav. Priyanka Yadav UP police YouTube channel में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी भी कर रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमने सामान्य Hindi के प्रैक्टिस सेट आठ करा दिए हैं, आठ प्रैक्टिस सेट आपके करा दिए हैं और उन आठों प्रैक्टिस सेट की प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगर दोस्तों आप लोगों ने इन प्रैक्टिस सेट को नहीं दिया है तो पहले आप प्लेलिस्ट में जाके चेक करें और इन प्रैक्टिस सेट को अटेम्प्ट करें। और दोस्तों आज आपका प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन्थ है और इसमें हमने टॉप थर्टी सेवन क्वेश्चंस पूछे हैं जो कि आपकी परीक्षा में एज it is questions यहाँ से बनते हैं। ओके दोस्तों, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका क्या है? कबीरदास जी की रचनाएं निम्न में से किसमें संकलित हैं? तो आपको बताना कबीर कबीरदास जी की रचनाएं किसमें संकलित हैं? बीजक, मृगावती या पदावली में या फिर सूर सूरसागर में। तो कबीरदास की रचनाएं हैं जो ये बीजक में संकलित हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। ओके दोस्तों, और अगर जो सूरसागर की बात करें तो ये सूरदास जी की रचना है और मृगावती की रचनाकार कौन है? मृगावती के रचनाकार आपके हैं कुतुबन। ओके दोस्तों, कुतुबन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आज हर कोई मानसिक रूप से बीमार दिखता है, इस वाक्य में हर कोई किस प्रकार का शब्द है? तो आपको बताना है आज हर कोई मानसिक रूप से बीमार दिखता है, इस वाक्य में हर कोई किस प्रकार का शब्द है? एक वचन शब्द है, बहुवचन, सदैव बहुवचन या फिर सदैव एक वचन। तो आपको बताना है दोस्तों हर कोई आपका सदैव एक वचन में प्रयोग होता है। ओके दोस्तों, तो हर कोई कैसा शब्द हो जाएगा? सदैव एक वचन। ऑप्शन डी वाला आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वेदों की संख्या कितनी है? मतलब आपको बताना वेदों की संख्या कितनी है। तो आपके ऑप्शन देखें तीन, दो, एक या फिर चार। दोस्तों वेदों की संख्या चार है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि वेदों की संख्या चार कौन कौन वेद होते हैं? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए विकल्पों में प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो आपको बताना प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द कौन है? प्रत्युत्तर है, भनभनाहट है, यथानियम है या फिर बदसूरत है। ओके दोस्तों, तो आपको बताना प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द। प्रतिक्रिया का पर्यायवाची शब्द होगा दोस्तों प्रत्युत्तर। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। दोस्तों आप लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट करते जाइए और बाद में अपना स्कोर भी कमेंट बॉक्स में बताना कि हमारा इतना स्कोर रहा। ओके दोस्तों, आपका ये क्वेश्चन संबंधित है रिक्त स्थान से दिल्ली डैश मेरठ डैश दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कर वाक्य पूर्ण कीजिए। तो आपको बताना है दिल्ली और इस रिक्त स्थान की जगह क्या आएगा, इसके बाद मेरठ है और यहाँ पर क्या आपका भरा जाएगा। तो ऑप्शंस दिए गए हैं से, की, और में, तथा, का, का से। तो आपको ऑप्शन से यहाँ पे सेट करके देखना है। दिल्ली दिल्ली तथा मेरठ की दूरी लगभग, दिल्ली तथा मेरठ की दूरी, या फिर दिल्ली और मेरठ में, दिल्ली से मेरठ की दूरी लगभग, यही वाला ऑप्शन आपका सही से भरा जाएगा। दिल्ली से मेरठ की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है। ओके दोस्तों, तो आपका ऑप्शन ए वाला राइट होगा, दिल्ली से मेरठ की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से बंधु शब्द का बहुवचन रूप कौन सा है? तो बंधु शब्द का बहुवचन रूप बताना है, बंधुओं होगा, बंधु वर्ग होगा, बंधु या फिर बंधुए। तो बंधु शब्द का बहुवचन शब्द होगा दोस्तों आपका बंधुओं, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, बंधुओं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साकेत महाकाव्य पर मैथिली शरण गुप्त और कौन सा पारितोषिक प्राप्त हुआ है? साकेत एक महाकाव्य है, ये किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त जी की। इसमें पूछा गया कौन सा पारितोषिक प्राप्त हुआ है? सार्क लिटरेटरी अवार्ड, ज्ञानपीठ या फिर सरस्वती या फिर मंगला प्रसाद। तो ये मतलब बताना इसमें कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है साकेत महाकाव्य, जो कि मैथिली शरण गुप्त जी की है। तो इसका आंसर आप लोगों का दोस्तों हो जाएगा, इस महाकाव्य के लिए आपको 1936 में Hindi साहित्य सम्मेलन प्रयाग द्वारा कौन सा पुरस्कार दिया गया था? मंगला प्रसाद पुरस्कार। ऑप्शन डी आपका राइट होगा। ओके दोस्तों, मंगला प्रसाद पुरस्कार से साकेत महाकाव्य को और इनको मैथिली शरण गुप्त जी को दिया गया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं अब हम। अगला क्वेश्चन आपका है गद्यांश से संबंधित। गद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है तथा उनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उन क्वेश्चनों को आपको आंसर देना है। तो सबसे पहले हम गद्यांश पढ़ लेते हैं दोस्तों, और अच्छे से आप लोग फोकस करिए पूरा इसी क्लास में, कहीं और भटकने की जरूरत नहीं। हम टॉप थर्टी सेवन क्वेश्चंस करा रहे हैं, बिल्कुल आपकी परीक्षा में इसी तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जिन लोगों को लगता है कि इन क्वेश्चन ये क्वेश्चंस नहीं आएंगे, उन लोगों को हम कैसे समझाएं, वो आप लोग भटकते रहिए कहीं इस क्लास कहीं उस क्लास में। जो लोग एक ही टीचर से पढ़ेगा और एक ही जगह पढ़ेगा उसका सिलेक्शन श्योर है, ये हर कोई जानता है। यहाँ वहाँ भटकने से कुछ नहीं होने वाला है। ओके दोस्तों, आप लोगों को गद्यांश पढ़ के हम बता दे रहे हैं क्या लिखा है गद्यांश में। हमारा समाज पुरुष प्रधान है, यहाँ जो भी नियम बनाए जाते हैं वे पुरुषों के द्वारा ही बनाए जाते हैं, अतः कैसे संभव है कि वे नियम अपने विरुद्ध बनाएं। नारी के उत्थान और पतन के पीछे भी पुरुष का ही हाथ होता है, अतः नारी की हमारे समाज में क्या स्थिति होगी यह स्वयं ही परिभाषित है। भारत के गांवों में स्त्रियों को पिता पति अथवा पुत्र के अधीन रहना पड़ता है। ग्रामीण स्त्रियां प्रायः आर्थिक तंगी का शिकार होती हैं। उनके स्वास्थ्य और शिक्षा के विषय में भी अधिक ध्यान नहीं दिया जाता है। वास्तव में आधुनिक युग में कहने के लिए लड़का लड़की एक समान है, किंतु इसके पीछे भी रहस्य कुछ और ही है। बिल्कुल सही बात कही गई। मर्द मादा भ्रूण को गर्भ में नष्ट करने के कारण आज स्त्री पुरुष के प्रतिशत में काफ़ी अंतर आ रहा है। दहेज प्रथा की भयावहता लड़की के जीवन में आकाश में धूमकेतु बनकर छा गई है। घर से बाहर निकलने का विचार उन्हें असुरक्षित महसूस होता है। अनेक लड़कियों सॉरी अनेक लड़कियां तो विवाह के उपरांत जीवन भर तनाव सहने को विवश हो जाती हैं। यह स्थिति केवल अशिक्षित लड़कियों की ही नहीं बल्कि शिक्षित लड़कियों की भी। बिल्कुल सही बात कही गई पैराग्राफ में कि महिलाओं और लड़कियों को आज भी मतलब असुरक्षित महसूस होता है, कहीं अगर निकल के जा रहे हैं बाहर या कुछ भी भेदभाव है। लोग कहते हैं कि लड़का लड़की एक समान, लेकिन अभी भी कुछ तरह उस तरह का भेद है, भेदभाव है उस दोस्तों। तो इसका सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं क्या बन रहा है। शादियों से सदियों से महिलाएं किस प्रथा को निभाती आ रही हैं? सदियों से महिलाएं किस प्रथा को निभाती आ रही हैं आपको बताना है। पूर्ण शिक्षित होने का, स्वतंत्र नियम बनाने का, आर्थिक रूप से फलित होने का, परिवार के पुरुष वर्ग के अधीन होने का। तो दोस्तों आपका इसमें ऑप्शन होगा फोर्थ वाला, सदियों से महिला सदियों से महिलाएं परिवार के पुरुष वर्ग के अधीन होने का होने की प्रथा निभाती चली आ रही हैं। ओके दोस्तों, इसमें कौन सा होगा? पुरुष वर्ग के अधीन होने की प्रथा निभाते चली आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गद्यांश का मूल तथ्य क्या है? तो आपको बताना गद्यांश का मूल तथ्य क्या है। सदी सदी में दहेज जैसी कुप्रथा को समाज में बनाए रखना, लड़का लड़की में समान अधिकार का अभाव, पुरुषों का विरोध करना, महिलाओं द्वारा पुरुष प्रधान व्यवस्था को नट नष्ट करना। तो आपको बताना गद्यांश का मूल रूप क्या है। लड़का लड़की में समान अधिकार का अभाव है। लड़, लड़का लड़की में समान अधिकार का अभाव है, गद्यांश का मूल तथ्य यही है दोस्तों। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गद्यांश में आए धूमकेतु का अभिप्राय है। तो आपको बताना धूमकेतु का अभिप्राय किस चीज से है। नभ में चमकने वाले सितारे का नाम, आकाश में चमकना, आकाश में तारे चमकना, शादी में मिलने वाले दहेज की खुशी, डर खौफ मंडराना। तो धूमकेतु का अर्थ दोस्तों है इसमें डर खौफ मंडराना। ओके दोस्तों, ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोहे के चना चबाना निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस मुहावरे का उचित अर्थ दर्शाता है? तो लोहे के चने चबाना आपको बताना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। लोहे के चने का शौकीन होना, चने के लिए मारे मारे फिरना, बहुत कठिनाई का सामना करना, बहुत खतरा उठाना। दोस्तों लोहे के चने चबाना क्या होगा आपका? बहुत कठिनाई का सामना करना। विकल्प आपका सी सही होगा। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, निम्न में से इस वाक्य में प्रयुक्त काल बताइए। अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, इसमें कौन सा काल है आपका? अपूर्ण भूतकाल, पूर्ण भूतकाल, सामान्य भूतकाल या फिर पूर्ण वर्तमान काल। ओके दोस्तों, आपको बताना इसमें कौन सा काल है। तो इसका दोस्तों आप लोगों का आंसर हो जाएगा सामान्य भूतकाल। ओके दोस्तों, अगरबत्ती की सुगंध से थकावट दूर हो गई, इसमें सामान्य भूतकाल है आपका, विकल्प सी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए विकल्पों में प्राचुर का विलोम बताइए। प्रचुर का विलोम क्या होता है आपका? मृदुल, निम्न, अल्प या फिर उद्भ। तो दोस्तों प्रचुर का विलोम आपका हो जाएगा अल्प। ओके दोस्तों, ऑप्शन सी होगा अल्प। अल्प माने थोड़ा होता है, प्रचुर माने ज़्यादा। मेरी बहन उच्च शिक्षा डैश ऑस्ट्रेलिया जा रही है। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करें, वाक्य पूर्ण कीजिए, वाक्य को पूर्ण कीजिए। दोस्तों क्या होगा? मेरी बहन उच्च शिक्षा के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रही है, इसमें यही ऑप्शन सही होगा, शिक्षा के लिए। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए। तो स्त्रीलिंग शब्द पहचानना आपका कसीदाकार, जुर्राब, पजामा, घाघरा। तो दोस्तों आप लोगों का इसमें कौन सा हो जाएगा स्त्रीलिंग शब्द, वो आप लोगों को बताना है। जुर्राब एक स्त्रीलिंग शब्द है और आपको बताना है ये कैसा शब्द है, ये तुर्की भाषा का शब्द है, जबकि कसीदाकार, पजामा एवं घाघरा पुल्लिंग शब्द है। ओके दोस्तों, आपका ये जुर्राब जो है ये आपका स्त्रीलिंग शब्द है और जुर्राब कैसा शब्द है, कौन सी भाषा का शब्द है, ये भी आपको याद रखना है। तुर्की भाषा का शब्द है दोस्तों, अपनी नोटबुक में नोट कर लेना है कि जुराब कैसा शब्द है, ये तुर्की भाषा का शब्द है और स्त्रीलिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए विकल्पों में से विकीर्ण शब्द का विलोम शब्द कौन सा है? तो विकीर्ण का आपका बताना है विलोम दोस्तों कौन सा होगा, विस्तार, भीतर, वितरण, एकत्र। दोस्तों विकीर्ण शब्द का विपरीतार्थक शब्द होगा एकत्र। ओके दोस्तों, एकत्र, ऑप्शन डी राइट आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिव्या और सौम्या में डैश बड़ी है। तो दिव्या और सौम्या में स्वयं बड़ी है, दिव्या और सौम्या में कौन बड़ी है, दिव्या और सौम्या में कुछ बड़ी है, दिव्या और सौम्या में कोई बड़ी है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? दिव्या और सौम्या में कौन बड़ी है, ऑप्शन बी में आपका राइट आंसर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देख, देखते हैं दोस्तों, दिए गए विकल्पों में भाल का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो भाल का आपका समानार्थी शब्द बताना है, मस्तक, प्रलय, उन्नत, भाला। भाल का आपका समानार्थी शब्द दोस्तों हो जाएगा मस्तक, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से बुढ़िया का बहुवचन क्या होगा? बुढ़िया शब्द का कौन सा बहुवचन रूप होगा? बुढ़िया, बुढ़ियों, बुढ़िया, बुढ़ियाएं। तो दोस्तों आप लोगों का इसमें राइट आंसर होगा बुढ़िया शब्द का बुढ़िया। ओके दोस्तों, इसमें ऑप्शन सी वाला राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, चिरजीवो जोरी जुरे क्यों ना स्नेह गंभीर, को घटिके वृष भानुजा वे हलधर के वीर। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है आप लोगों को बताना है। इस पंक्ति में दोस्तों उत्प्रेक्षा अलंकार है, उपमा अलंकार है, या रूपक अलंकार है, या फिर आपका श्लेष अलंकार है। दोस्तों इसमें आपका हो जाएगा आंसर श्लेष अलंकार है। इस पंक्ति में आपका कौन सा श्लेष अलंकार है? वृष भानुजा के दो अर्थ होते हैं, एक होता है वृष भानु की पुत्री राधा और वृषभ माने क्या होता है? बैल। ओके दोस्तों, बैल की बहन गाय। इसी प्रकार हलधर में भी दो अर्थ हैं, एक है बलराम और दूसरा है बैल। तो इसमें कौन सा दोस्तों अलंकार होगा आपका? श्लेष अलंकार। जहाँ शब्द एक और अर्थ अनेक निकले वहाँ कौन सा होता है? श्लेष है। शब्द एक अर्थ अनेक वहाँ श्लेष। ये श्लेष की परिभाषा दोस्तों है, शब्द एक अर्थ अनेक वहाँ श्लेष। तो चिरजीवो चोरी, चिरजीवो जोरी जुरे क्यों ना सने गंभीर, को घटिए वृष भानुजा वे हलधर के वीर। ओके दोस्तों, इसमें आपका श्लेष अलंकार होगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये अलंकार आप लोगों को बेहद ही आसानी तरीके से समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया, इस वाक्य में संज्ञा किस रूप से किस रूप में परिवर्तित हो रही? गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया, इसमें आपको बताना संज्ञा किस रूप से किस रूप में परिवर्तित हो रही। व्यक्तिवाचक से जातिवाचक में, जातिवाचक से व्यक्तिवाचक में, भाववाचक से जातिवाचक में, या फिर व्यक्तिवाचक से भाववाचक में। तो आपको इसमें राइट आंसर बताना है दोस्तों, कौन सा होगा आपका? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा, जब कोई जातिवाचक संज्ञा किसी विशेष व्यक्ति के लिए प्रयुक्त हो तब वहाँ जातिवाचक होते हुए भी व्यक्तिवाचक बन जाती है। जैसे गांधी को राष्ट्रपिता कहा गया, इस वाक्य में गांधी, गांधी शब्द जातिवाचक होते हुए भी, होते हुए भी विशेष जाति के लिए प्रयुक्त होने के कारण व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो दोस्तों इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका दोस्तों आप लोगों को राइट आंसर होगा उनसठ नंबर का बी वाला। ओके दोस्तों, जातिवाचक से व्यक्तिवाचक, राइट आंसर होगा जातिवाचक से व्यक्तिवाचक। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, ये देखिए अरविंद से शिशु वृंद कैसे सो रहे हैं, पंक्ति में अरविंद शब्द क्या है? तो आपको बताना है अरविंद शब्द क्या है आपका। वाचक शब्द है, उपमान है, साधारण धर्म है, उपमेय है। तो आपका अरविंद दोस्तों शब्द कैसा है? अरविंद आपका है उपमान। ओके दोस्तों, उपमान, उपन, उपमान ऑप्शन बी में दिया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं अब हम। अगला क्वेश्चन है निम्न में से शुद्ध वाक्य पहचानिए। आपको शुद्ध वाक्य पहचानना, चार ऑप्शन दिए गए। वह कितना घृणित दृश्य है, छह कितना घृणित दृश्य है, ओह कितना घृणित दृश्य है, आहा कितना घृणित दृश्य है। तो दोस्तों ओह वाह ये सब घृणित दृश्य के लिए नहीं प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे आपका ऑप्शन होगा छी कितना घृणित दृश्य है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा ये छी। और ये जो चिन्ह है दोस्तों ये आप लोगों को बताना किस किसका चिन्ह है, ये आपका विस्मयादिबोधक का चिन्ह है। ओके दोस्तों, ये आप लोगों को विराम चिन्ह हम किसी क्लास में स्पेशल क्लास में सभी विराम चिन्ह करा देंगे और आप लोगों से उम्मीद करते हैं हमारा सपोर्ट करते रहिए इसी तरह से। और जल्द से जल्द हमारे टेन के सब्सक्राइबर पूर्ण होने वाले हैं। उसके बाद हमने जैसा आप लोगों से वादा किया है, हर एक क्लास में कहते हैं कि दस हज़ार सब्सक्राइबर होते ही हम आप लोगों को Hindi चैप्टर वाइज क्लास देना स्टार्ट कर देंगे। ऐसी क्लासें आपको दी जाएंगी कि जैसा कि आप लोग कभी भी यूट्यूब में नहीं पढ़ा होगा, खुद के नोट्स हैं और बहुत आसानी और देसी तरीके से समझाया गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सभी प्रैक्टिस सेट आप लोग अटेम्प्ट करते रहिए और दस हज़ार सब्सक्राइबर के बाद आप लोगों को हम वीडियोस प्रोवाइड करना स्टार्ट कर देंगे। और आपके जैसे कि वैकेंसियाँ भी पता है कि वैकेंसी भी बहुत जल्दी आने वाली है, आपकी छब्बीस हज़ार प्लस वाली वैकेंसी, उसी के हिसाब से हमने क्लासें बना रहे हैं और अपने नोट्स भी तैयार करते जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दिए गए विकल्पों में अकुला अकुलाना का समानार्थी शब्द कौन सा है? अकुलाना का समानार्थी कौन सा होगा? संवरना, अभिवादन, प्रसन्न होना, व्याकुल होना। तो दोस्तों आपका इसमें राइट आंसर होगा अकुलाना का समानार्थी शब्द होता है व्याकुल होना। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक पंथ दो काज निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इस लोकोक्ति का उचित अर्थ दर्शाता है? एक पंक्ति दो काज। तो इसमें ऑप्शन देखिए मुसीबत और मुसीबत में और मुसीबत आ पड़ना, दोनों तरफ खतरा, एक समय में दो कार्य कार्यों की सिद्धि, कहीं का भी न रहना। तो दोस्तों एक समय में दो कार्यों का कार्यों की सिद्धि क्या होता है? एक पंथ दो काज। ओके दोस्तों, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया था? द्विवेदी पदक, ज्ञानपीठ पुरस्कार, सक्सेरिया पुरस्कार या फिर भारत भारती पुरस्कार। ओके दोस्तों, तो आपको बताना है महादेवी वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार दिया गया था? तो इनको दिया गया था दोस्तों आपको नीरजा के लिए सक्सेरिया पुरस्कार प्रदान किया गया था। ओके दोस्तों, और आपको बताना है महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए प्राप्त हुआ था? तो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि ज्ञानपीठ पुरस्कार महादेवी वर्मा को दिया गया था उनकी किस कृति या रचना के लिए उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। ये आप लोगों से हम क्वेश्चंस किए जा रहे हैं, वो आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है? मथुरा, आगरा, धौलपुर और ग्वालियर आदि क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है? ब्रज भाषा, अवधी, खड़ी बोली, बांगरू। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोगों का सही हो जाएगा, यहाँ पे बोली जाती है ब्रज बोली। ओके दोस्तों, और ब्रज बोली के अगर पूछ दे कौन कौन से प्रमुख कवि, तो ब्रज बोली के हैं सूरदास, रहीम, रसखान, केशव, बिहारी, ये सभी कौन से हैं? ब्रज भाषा के प्रमुख कवि हैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ कौन सी बोली बोली जाती है? मथुरा, आगरा, धौलपुर और ग्वालियर में ब्रज भाषा बोली जाती है। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न वाक्य में किस भाग में त्रुटि है पहचानिए। आधुनिक Hindi के सबसे सशक्त कवित्रियों में से एक होने के कारण उन्हें आधुनिक मीरा के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें दोस्तों आपका कौन सा त्रुटिपूर्ण है वो बताना है आपको। आधुनिक Hindi के सबसे सशक्त कवित्रियों प्रश्नगत वाक्य के इस अंश में अंश में के सबसे सशक्त के स्थान पर की सशक्त का प्रयोग होगा। तो क्या आएगा यहाँ पे? यहाँ पे दोस्तों आपका राइट आंसर होने वाला है इस अंश में के सबसे सशक्त के स्थान पर कौन सा आएगा? के सबसे सशक्त स्थान पर आएगा आपका आधुनिक Hindi के सबसे सशक्त कवित्री। यही वाला गलत है दोस्तों आपका, यहाँ पे क्या ऑप्शन ए वाला, क्योंकि के सबसे नहीं, यहाँ पे आएगा दोस्तों आपका की सशक्त का प्रयोग होगा, की सशक्त का प्रयोग होगा। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं अब हम। विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं, मूलावस्था, डैश तथा डैश। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करें। तो मूलावस्था, इसके बाद विशेष प्रविशेषण, प्रतिविशेषण, परिणाम, सार्वजनिक, गुणवाचक, संख्यावाचक, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था। तो ये बताना विशेषण की तीन अवस्थाएं कौन कौन सी होती हैं। तो दोस्तों विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं, मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था। ऑप्शन डी में आपके राइट आंसर दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से धूर्त शब्द से संबंधित मुहावरा पहचानिए। तो धूर्त शब्द से संबंधित मुहावरा कौन सा होगा दोस्तों? आपके आंसर दिए, ऑप्शंस दिए गए हैं, हाथ साफ करना, रंगा सियार, नाकों चने चबवाना, जहर उगलना। तो दोस्तों धूर्त से संबंधित आपका होगा रंगा सियार। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोयले की हाथ में मुंह काला, इस लोकोक्ति का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दर्शाता है? दोस्तों कभी कभी यहाँ पे दे देता है कोयले की हाथ, सॉरी कोयले की दलाली में हाथ काले, हाथ काला। ओके दोस्तों, यहाँ मुंह काला, तो कुछ भी दिया हो इस तरह के उदाहरण में दोस्तों आप लोगों को बताना लोकोक्ति का कौन सा अर्थ होगा। अपराधी स्वयं ही डरा डरा रहता है, बुरा काम बदनामी का कारण बन जाता है, सभी वस्तुएं समान नहीं होती, तुच्छ व्यक्ति अधिक प्रदर्शन करता है। तो दोस्तों आपको क्या होगा इसमें, बुरा काम बदनामी का कारण बन जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा, बुरा काम बदनामी का क्या बन जाता है, कारण बन जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द को पहचानिए। पुल्लिंग शब्द कौन सा है? भुजा, जाति, चिड़िया, कपड़ा। तो दोस्तों आपको क्या बताना है इसमें पुल्लिंग शब्द, पुल्लिंग शब्द आपका हो जाएगा कपड़ा। कपड़ा कैसा है? अच्छा है। ओके दोस्तों, हमेशा क्या अच्छा और अच्छी आप लोग शब्द के पीछे लगा के पुल्लिंग या स्त्रीलिंग पहचान सकते हैं। ये हमने आपको बहुत पहले बताया था। ये एक तरह से ट्रिक है, अच्छा या अच्छी या फिर कैसा या कैसी, ये सब चीज़ें लगा के चेक कर लें आप लोग कौन सा स्त्रीलिंग या कौन सा पुल्लिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दिए गए विकल्पों में से पवित्रता का विशेषण कौन सा है? पवित्रता का विशेषण बताना है आपको, पवित्र, पवित्रतमा, पवित्रतम, पाक। तो पवित्रता का विशेषण दोस्तों आप लोगों का कौन सा हो जाएगा? पवित्रता भाववाचक संज्ञा, जिसका विशेषण क्या होगा? पवित्र। ऑप्शंस ए आपका राइट आंसर होगा। पवित्रता कैसी संज्ञा है? ये एक भाव है और इसका विशेषण होगा पवित्र। ओके दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन देखते हैं, आप निसंकोच चले जाओ, इस वाक्य की त्रुटि सुधारने के लिए निम्न में से सही वाक्य छांटे। आप निसंकोच चले जाओ, तुम निसंकोच चले जाइए, आप निसंकोच चले जाएंगे, आप निसंकोच चला जाओ, आप निसंकोच चले जाइए। तो दोस्तों इसमें आपको बताना त्रुटि सुधारने के लिए कौन सा विकल्प हमारा सही होगा। तो इस क्वेश्चन में आप लोगों का आंसर हो जाएगा आप निसंकोच चले जाइए, विकल्प आपका डी वाला राइट आंसर होगा। ओके दोस्तों, आप निसंकोच चले जाइए। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सही जोड़ी चुनिए। जयशंकर प्रसाद, यामा महादेवी वर्मा, ययति नासिरा शर्मा, जिया हट सुमित्रा नंदन पंत। दोस्तों सुमित्रा नंदन पंत आपका बिल्कुल राइट है, ये इनकी चिदम्बरा इन्हीं की रचना है। और महादेवी वर्मा की यामा है दोस्तों, ये जयशंकर प्रसाद की बता रहा है ऑप्शन, ये गलत होगा दोस्तों, आपका आंसर राइट होगा सुमित्रा नंदन पंत की चिदम्बरा, ऑप्शन डी आपका सही होगा। ओके दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। हनुमान की पूंछ में लग न पाई आग, लंका सगरी जल गई, गए निशाचर भाग। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है दोस्तों? आपको बताना है कि इस पंक्ति में कौन सा अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार, रूपक अलंकार, अन्योक्ति अलंकार या फिर उपमा अलंकार। दोस्तों इसमें आपका होगा अतिशयोक्ति अलंकार। ओके दोस्तों, इसमें क्या होगा? अतिशयोक्ति अलंकार। जहाँ किसी वस्तु का बड़ा बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए वहाँ कौन सा होता है? अतिशयोक्ति अलंकार। दोस्तों आप लोग ये याद कर लेना, जहाँ किसी वस्तु को बढ़ा चढ़ाकर कहा जाए, उसका वर्णन किया जाए, वहाँ कौन सा होगा? अतिशयोक्ति अलंकार। क्योंकि हनुमान की पूंछ में आग लग ही नहीं पाई। सबसे पहले आप लोग इस पंक्ति को पढ़िए कि हनुमान हनुमान की पूंछ में लग न पाई आग, लंका सगरी जल गई। मतलब आग लग ही नहीं पाई और लंका सारी जल भी गई और निशाचर मतलब निशाचर राक्षस भग भी गए। तो यहाँ कितना बढ़ा चढ़ाकर कहा गया दोस्तों, आप लोग समझ गए होंगे। इसमें होता है अतिशयोक्ति अलंकार। ओके दोस्तों, आज और आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जहाँ शब्दों के अनेक सॉरी जहाँ शब्दों के अर्थ से चमत्कार स्पष्ट वहाँ डैश माना जाता है। तो जहाँ अर्थ से चमत्कार स्पष्ट होता है वहाँ कौन सा अलंकार? विभावना अलंकार, वीप्सा अलंकार, प्रश्न अलंकार या फिर अर्थालंकार। दोस्तों जहाँ अर्थ के आधार पर चमत्कार होता है वहाँ आपका अर्थालंकार होता है। ओके दोस्तों, विकल्प आपका डी वाला सही होगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस सैंतीस क्वेश्चंस में आप लोगों का स्कोर अच्छा रहा होगा और क्या स्कोर रहा वो आप लोग कमेंट बॉक्स में करके ज़रूर बताइए दोस्तों। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि अपनी प्रियंका मैम जो कि आपकी बहुत ही नेक इंसान है और बहुत ही अच्छी मैम है, उनके लिए हम तो बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहते हैं दोस्तों। वो हमारे लिए बहुत अच्छा गिफ्ट भेजी थे हमारे परिवार के लिए, उनको हम बारंबार प्रणाम करते हैं दोस्तों। और इसी तरह से आप सभी लोग उनकी क्लास को भी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। Gk GS की सीरीज करा रहे हैं जो कि आपकी सत्ताईस सीरीज हो गई दोस्तों, और उन सभी सीरीजों की प्ले लिस्ट बनी है, वो आप लोग जाकर ज़रूर एक बार विजिट करिए। बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस कराए हैं और ये हम तो पीडीएफ से कराते हैं, मुझे टाइम की बहुत ही दोस्तों वो है, मतलब हमारे पास समय बहुत कम रहता है, इसलिए हम पीडीएफ से कराते हैं, नहीं तो हम भी इसी तरह से कराएं क्योंकि आप लोगों की लिखने की आदत बन जाए। आप लोग पीडीएफ मांगते हैं, पीडीएफ ले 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 पीडीएफ दे दी जाती है अगर जो, तो दोस्तों आप लोग पीडीएफ से कुछ नहीं पढ़ते हैं, कोई नहीं पढ़ता, हम भी जानते हैं। आप लोग जो खुद से लिखेंगे, नोट्स बनाएंगे, उन्हीं को रिवाइज करेंगे, उन्हीं से आप लोगों को क्वेश्चंस मजबूत होगा। और आप जब एग्जाम देने जाएंगे तो बिल्कुल आपको सभी क्वेश्चंस बारी बारी से याद आते जाएंगे कि ये हमने पढ़ा था, ये हमने लिखा था। हर एक चीज़ वो आपके दिमाग में जनरेट करेगी और आप लोगों का एग्जाम्स बेहद ही आसान लगेगा। तो दोस्तों हम ज़्यादा से ज़्यादा यही कहते हैं कि आप लोग अपने खुद से नोट्स बनाएं और उन्हीं को रिवाइज़ करें।
चलिए फिर दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, धन्यवाद।